नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, aiims 2024 सेशन के लिए आपके अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो आपको AIIMS का अगर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है तो इसके लिए आपको तीन स्टेप में फॉर्म फिल करना होता है। पहला होता है बेसिक रजिस्ट्रेशन का, सेकंड स्टेप होती है आपको RUC code generate करनी होती है और थर्ड स्टेप होती है आपकी फाइनल रजिस्ट्रेशन की। तो बेसिक रजिस्ट्रेशन की जो कंप्लीट प्रोसेस है STEP BY STEP मैंने चैनल पे ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करवा रखी है। AIIMS 2024 की मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है। AIIMS से रिलेटेड आपको सारे वीडियोज वहाँ पे अवेलेबल करवा रखे हैं। उस वीडियो को हेल्प से आप सेल्फ ही अपनी बेसिक रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस कर सकते हैं। जो सेकंड स्टेप आती है वो आती है आपकी RUC code generate करने की। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप RUC code वो किस तरीके से जनरेट कर सकते हैं। STEP BY STEP सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, इससे कि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। AIIMS में अगर आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आपका अप्रूव हो चुका है, तो ही आप RUC code है वो जनरेट कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट का बेसिक रजिस्ट्रेशन रिजेक्ट हो चुका है और जो एडिट या करेक्शन करने की उनको रीजन दिया गया है, आप उसको एडिट करके अपना बेसिक रजिस्ट्रेशन फिर से आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड सारे डाउट आपके मैंने ऑलरेडी क्लियर कर रखे हैं। अब RUC code की अगर बात करें तो RUC code generate करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। AIIMS की ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये aiims exams dot A C dot in ये वेबसाइट पे आना है और यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है आपका code generation for final registration for the BSc courses 2024 session, under graduate courses जैसे कि पैरामेडिकल, बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए आप इस पे क्लिक कर सकते हैं और जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं उनके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना रहेगा। तो आप जैसे ही फर्स्ट ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको जो कोड जनरेट करने वाली है वो लॉगिन पेज पे आपको यहाँ से डाइवर्ट कर दिया जाएगा। अब बेसिक रजिस्ट्रेशन आपको कहाँ करना था, यहाँ से आप अपना बेसिक रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अगर नहीं किया है तो। अब RUC code रिलेटेड यहाँ पे ये लिंक आपको प्रोवाइड करवा दिया गया। अब यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया गया, इसको आपको अच्छे से देखना है। काफी सारे स्टूडेंट के डाउट है कि सर हमने पिछले साल RUC code generate किया था, पिछले साल बेसिक रजिस्ट्रेशन किया था, तो वो सारा सब कुछ और का, तो पिछले साल वाले RUC से हमारा इस बार फॉर्म फिल हो जाएगा फाइनल रजिस्ट्रेशन का, तो बिल्कुल नहीं होगा। आपको ओल्ड कैंडिडेट हैं जिन्होंने पहले कर रखा है RUC code generate पिछले साल का, तो उन्हें फिर से अपना RUC code generate करना रहेगा। इस साल जिन कैंडिडेट ने जनरेट कर लिया है तो उन्हें फिर से दोबारा जनरेट करने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे ये दोनों कैंडिडेट के लिए है कि जिन्होंने नए कैंडिडेट हैं, इस साल आपको कुल मिला के ये है कि आपको RUC code है आपको जनरेट करना ही रहेगा। हर एक साल का RUC code है वो आपका अलग-अलग हो। तो आपको RUC generate वाला ये लिंक दिया गया, इस पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे आपको इस पर क्लिक करेंगे तो आपको लॉगिन वाला पेज है उस पर आपको डाइवर्ट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे जैसे आपका ये एप्लीकेंट लॉगिन जोन आ गया यहाँ पे। अब इसमें आपके पास में रजिस्ट्रेशन आईडी है, आपने बेसिक रजिस्ट्रेशन किया है और यहाँ पे पासवर्ड है, यह भी आपके पास होगा। और इस बॉक्स में आपको कैप्चा कोड ये वाला आपको फिल करना है और फिर आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही लॉगिन पे क्लिक तो इस तरीके से आपका इंटरफेस ओपन हो किया जाएगा। यहाँ पे आपके सामने अगर आपका एक्सेप्ट हो रखा है तो यहाँ पे ये ग्रीन में आपको शो करेगा, your basic registration form is provisionally accepted for further latest update please visit AIIMS की ऑफिशियल वेबसाइट। तो यहाँ पे आपका जो बेसिक रजिस्ट्रेशन एक्सेप्टेड का आपको यहाँ पे नोट आ जाएगा। और अगर आपका रिजेक्ट हो रखा है तो सेम इसी जगह पे आपको रिजेक्ट होने का आपको नोट यहाँ पे शो करेगा और रीजन भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड में आप यहाँ पे देखेंगे कि जनरेट कोड ये वाला आपको दिखाई दे रहा है, तो आपको इस जनरेट कोड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जनरेट कोड में आपके तीनों कोर्सेज, जैसे अगर आपको बीएससी नर्सिंग का आपको कोड जनरेट करना है तो आप इस पे क्लिक करेंगे, पैरामेडिकल वाले पैरामेडिकल पे और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग में। अब इस पे कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पे पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग ये वाला ये वाला जो कोर्स है वो जिनका जीएनएम कंप्लीट हो चुका है वो ये कोर्स कर सकते हैं। अब बीएससी ऑनर्स नर्सिंग वाले मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको आप डिटेल में बता रखा है, तो यहाँ पे बीएससी ऑनर्स नर्सिंग, ये ऑनर्स में आप कंफ्यूज नहीं हो, ये ये बीएससी नर्सिंग का एक कोर्स है और ये बीएससी पैरामेडिकल, तो इसमें भी आपको कंफ्यूज नहीं होना। अब मैंने आपको पहले भी बताया था कि बेसिक रजिस्ट्रेशन केवल आपका एक होगा और जो कोड जनरेट है फाइनल रजिस्ट्रेशन हर एक कोर्सेज का अलग अलग होगा। अब जैसे कि आपको बीएससी ऑनर्स नर्सिंग का आपको कोड जनरेट करना है तो इस पर क्लिक करें, पैरामेडिकल वाले इस पे और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले इस। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना कोर्स है वो सेलेक्ट करना है। अब जैसे कि यहाँ पे आपको जो कोर्स सेलेक्ट करने का है, आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग का आपको यहाँ पे शो होगा। अब आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है, फिर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, click here to generate code पे। अब जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका कोड वो जनरेट हो जाएगा। अब देख सकते हैं इस तरीके से एक विंडो ओपन होगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं your code has been generated, तो आपका कोड है वो जनरेट हो गया है। अब यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना। आप ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये वाले, ये आपके जो कोड है ये आपको नोट डाउन कर लेने हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको इसकी आगे तक भी जरूरत पड़ेगी जब आप काउंसलिंग करेंगे। आपको जो आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी है, पासवर्ड और RUC code, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसे बोलते हैं आपके रजिस्ट्रेशन यूनिक कोड। अब ये कोड आपके पास में आगे नोट डाउन कर लीजिए। इसी तरीके से आप पैरामेडिकल का आप जनरेट कर सकते हैं। मैंने बीएससी नर्सिंग का आपको बताया, सेम यही प्रोसेस है। सेम इसी तरीके से आप पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का भी आप अपने लिए RUC code वो जनरेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना कोड जनरेट कर सकते हैं। अब फीस की बात करें तो आप जैसे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको आपकी जो फाइनल रजिस्ट्रेशन में आपकी जो फीस लगेगी वो भी दी गई है। जैसे कि अनरिजर्व कैटेगरी अगर कैंडिडेट है दो हज़ार रुपये आपको पे करनी रहेगी, ओबीसी वालों को दो हज़ार रुपये, ईडब्ल्यूएस के लिए सोलह सौ रुपये, एससी के लिए 1600, एसटी के लिए 1600 और फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए कोई भी फीस नहीं है। ये आपकी फाइनल रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस होगी, उसमें आपको पे करनी रहेगी। तो फाइनल रजिस्ट्रेशन आपको किस तरीके से करना है, मैं step by step separate video provide करवा दूंगा, जिसकी हेल्प से आप सेल्फ ही अपना फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। और कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम फॉलो करके वहां से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने ऑलरेडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा रखा है। अब नेक्स्ट आती है कि सर हम प्रिपरेशन किस तरीके से करें इतने कम समय में। तो दोस्तों मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में सभी ई बुक्स के लिंक आपको प्रोवाइड करवा रखे हैं, चाहे ऑब्जेक्टिव बुक हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो, थ्योरी बेस्ड बुक हो या जीके की ई बुक हो, सारा स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवा रखा है। तो आप जैसे कि हर एक वीडियो आप देखेंगे, जैसे कि ये मैंने बेसिक रजिस्ट्रेशन का STEP BY STEP provide करवा रखा है। फोटो सिग्नेचर से रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो वो आप इस वीडियो की मदद से आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप कोई भी वीडियो ओपन करेंगे तो उसके डिस्क्रिप्शन में, जैसे कि ये वीडियो मैंने ओपन किया है तो इसके डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे मैंने सारा स्टडी मटेरियल आपको अवेलेबल करवा रखा है। जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बार बार मैं कहता हूँ कि जो ऑब्जेक्टिव ई बुक है, ये ई बुक आपके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए है और ये हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल दोनों की अगर आप प्रिपरेशन करें तो दोनों के लिए यूजफुल है। इसमें इलेवंथ और twelfth NCERT based complete syllabus जो आपके एम्स प्रोस्पेक्टिव से, जो एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी, मीडियम, डिफिकल्ट तीनों लेवल के क्वेश्चन इसमें कंपाइल किए गए हैं। ये अगर आपने अच्छे से फॉलो कर ली तो डेफिनेटली सारे के सारे क्वेश्चन एज इसमें से आपको देखने को मिलेंगे। तो इसको आप अवेल कर सकते हैं। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो थ्योरी बेस्ड बुक अवेल कर सकते हैं। मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में सेपरेट सेपरेट लिंक है वो आपको प्रोवाइड करवा रखे हैं। अब जैसे कि यहाँ पे ये ऑब्जेक्टिव बुक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, वो भी मैंने अवेलेबल करवा रखे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, ये इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए है और ये हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए, AIIMS Nursing के लिए, एम बीएससी नर्सिंग की अगर प्रिपरेशन करें तो नर्सिंग वालों के लिए है, एम्स पैरामेडिकल के लिए, ये इंग्लिश मीडियम के लिए है। और आप जैसे ही थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको एम्स पैरामेडिकल वाले कैंडिडेट है उनके लिए भी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पे सेपरेट सेपरेट आपको सभी हर एक सब्जेक्ट के आपको अलग अलग प्रोवाइड करवा रखे हैं। तो इनकी हेल्प से आप जान सकते हैं, समझ सकते हैं किस तरह क्वेश्चन पूछे गए हैं और एज it is आपको काफी सारे क्वेश्चन आपको रिपीटेड भी देखने को मिलते हैं। तो आप इनको अवेल करके आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। अब अवेल किस तरीके से कर सकते हैं तो प्रोसेस बिल्कुल सेम है सभी की, जैसे कि आप चाहे ये क्वेश्चन पेपर अवेल करें या जीके की बुक अवेल करें, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम में अवेलेबल करवा रखी है, या ऑब्जेक्टिव बुक। जैसे कि ऑब्जेक्टिव बुक अवेल करनी है तो जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। ये हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए है, सॉरी इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए, हिंदी मीडियम के लिए डिफरेंट लिंक मैंने आपको जैसे ही बताया। ये AIIMS BSc nursing और पैरामेडिकल दोनों के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए काफी यूजफुल है और इसमें आपको दोनों क्लासेज के इलेवंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी के तीनों सब्जेक्ट एक ही बुक से आप अपनी प्रिपरेशन है वो अच्छे से कर सकते हैं। आप जैसे ही थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको सारा सिलेबस यहाँ पे जो चैप्टर वाइज है वो कंप्लीट दे रखा है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का आपका कौन कौन सा सिलेबस है। तो ये 3 इन 1 ई बुक है, ये सबसे यूजफुल है और आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अवेल करने के लिए आपको बाय now पे क्लिक करना है। जैसे ही बाय now पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। इसमें अपनी डिटेल फिल करनी है, फर्स्ट नेम यहाँ पे फिल करना है, लास्ट नेम यहाँ फिल करना है और अपनी active email ID, email ID आपको एक अपनी जिसके आपके पास में पासवर्ड हो वो करेक्ट ईमेल आईडी फिल करनी है, कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करना है, फिर रिव्यू एंड पे पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही रिव्यू एंड पे पे क्लिक करेंगे पेमेंट ऑप्शन आएंगे, वहां पे आप पेटीएम, फोन पे या Google Pay, credit card, debit card किसी भी ऑप्शन से अपना पेमेंट कंफर्म कर सकते हैं। पेमेंट जैसे ही कंफर्म करेंगे आपको आपकी ई बुक डाउनलोड करने का ऑप्शन प्राप्त हो जाएगा, वहां से आप ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहां से नहीं कर पाते हैं तो जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे फिल की थी इस ईमेल पे भी आपको एक मेल सेंड किया जाता है जहां से आप अपनी ई बुक को डाउनलोड कर। तो इस तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए, बहुत ही कम समय बचा है, कंपटीशन ईयर बाय ईयर बढ़ता ही जा रहा है। तो अगर आप सही डिसीजन लेके सही समय पे आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे तो डेफिनेटली आप अपने लिए AIIMS BSc nursing या पैरामेडिकल में अपनी सीट है वो कंफर्म कर लेंगे। I hope video आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।